आज की इस वीडियो में हम आपको एसक्यूएल क्वेरीज बताएंगे, जिसमें important sql queries को हम डिस्कस करेंगे, जो कि एग्जाम और इंटरव्यू में पूछा ही जाता है। उसके लिए हमने एक एम्प्लॉय नाम का टेबल बना के रखा है, जिसमें फाइव कॉलम है, E I D, E name, E address, E salary, date of joining. इन्हीं पांच कॉलम में मैंने रिकॉर्ड फिल कर रखा है अकॉर्डिंग टू एम्प्लॉय रिक्वायरमेंट। नीचे हमने क्वेरी लिख रखा है। पहला क्वेरी हमारा है find maximum salary of employee. इस एम्प्लॉय टेबल का यूज करके आपको मैक्सिमम सैलरी फाइंड आउट करना है। तो हम ये क्वेरी आपको करके प्रैक्टिकल में दिखाएंगे। इस टेबल में जिस भी एम्प्लॉय का सैलरी मैक्सिमम होगा उसका रिकॉर्ड निकल के आ जाना चाहिए। चलिए प्रैक्टिकल में दिखाते हैं। प्रैक्टिकल सेशन के लिए हम अपने कंप्यूटर स्क्रीन पे आ गए हैं। तो हमारे पास आप देख सकते हैं एम्प्लॉय नाम का टेबल है, जिसमें फाइव कॉलम है, जो मैंने आपको कॉपी में दिखाया था। और इन कॉलम में वही रिकॉर्ड से जो मैंने वहाँ पे कॉपी में इंसर्ट कर रखा था। तो हमारा पहला क्वेरी था मैक्सिमम सैलरी जिस भी एम्प्लॉय का है उसका रिकॉर्ड निकल के आ जाना चाहिए, कंप्लीट इन्फॉर्मेशन। तो यहाँ पे देखिए ये मैक्सिमम सैलरी है। तो चलिए हम आपको क्वेरी दिखाते हैं क्या है। आपको क्वेरी लिखना होगा select star from M P where E sal equal, फिर आपको यहाँ पे लिखना होगा सेलेक्ट मैक्सिमम सैलरी चाहिए तो मैक्स नाम का एक फंक्शन होता है, क्या चाहिए मुझे, E sal, max E sal from E M P. अगर हम अभी एंटर प्रेस करेंगे तो हमारा मैक्सिमम सैलरी निकल के आ जाएगा। आप देख सकते हैं अल्ताफ़ का मैक्सिमम सैलरी है ट्वेंटी थ्री थाउजेंड। हमारा सेकंड क्वेरी क्या था, चलिए हम आपको उसमें मूव करते हैं। सेकंड क्वेरी है हमारा find second maximum salary of employee. ये क्वेश्चन बहुत ज़्यादा पूछा जाता है इंटरव्यू में, याद रखिएगा। सेकंड मैक्सिमम सैलरी एम्प्लॉय का फाइंड करने बोल रहा है। तो ये देखिए यहाँ पे टेबल है, इस टेबल में सेकंड मैक्सिमम सैलरी मतलब ये सैलरी वाला कॉलम है, जिसका भी मैक्सिमम से जस्ट कम सैलरी होगा उसका रिकॉर्ड आपको निकाल के दिखाना है। तो चलिए हम आपको रिकॉर्ड निकाल के दिखाते हैं second maximum salary of employee. अब हमें क्या करना है, एम्प्लॉय का second maximum salary find out करना है। मैक्सिमम सैलरी ये था, हमने आपको करके दिखा दिया, इससे जस्ट कम अब क्या है, ये वाला है। अब हमें ये वाला कंप्लीट रिकॉर्ड चाहिए जिसका सैलरी सेकंड मैक्सिमम है इन पूरे टेबल के रिकॉर्ड में से। तो चलिए हम आपको करके दिखाते हैं। ये था मैक्सिमम सैलरी का क्वेरी। इसी में अगर हम आगे कुछ ऐड कर दे, where E sal less than, फिर से हम इसके अंदर लिखें सेलेक्ट Max E sal from E M P. अगर हम इतना लिख के एंटर प्रेस करते हैं तो हमारा सेकेंड मैक्सिमम सैलरी आ जाएगा। आप देखिए second maximum salary employee name Neha है, एड्रेस है नोएडा, सैलरी है ट्वेंटी वन थाउजेंड और इसने ज्वाइन किया था वन मार्च टू थाउजेंड वन को। तो आप टेबल में देख सकते हैं यही सेकंड मैक्सिमम सैलरी है। ये सेकंड मैक्सिमम सैलरी निकला कैसे हम आपको समझा देते हैं। सबसे पहले यहाँ पे देखिए select max sal from employee, employee में सबसे मैक्सिमम सैलरी जिसका भी था वहाँ पे निकल के आया, तो यहाँ से लेके यहाँ तक क्वेरी का आंसर होगा ट्वेंटी थ्री थाउजेंड, यहाँ तक ट्वेंटी थ्री थाउजेंड हुआ। फिर हमारा क्वेरी है select max E sal from employee where E sal less than twenty three thousand, मतलब तेईस हज़ार से लेस देन जिसका भी सैलरी है वो सैलरी सेलेक्ट हो जाना चाहिए। तो अब यहाँ से लेके यहाँ तक का रिजल्ट हुआ इक्कीस हज़ार। फिर हमारा ये क्वेरी है select star from employee where E sal, और यहाँ से यहाँ तक क्या था इक्कीस हज़ार, इसीलिए हमारा ये वाला रिकॉर्ड निकल के आया है। थर्ड क्वेरी है हमारा retrieve all the information of employee whose name begins with A. उस एम्प्लॉय का रिकॉर्ड आपको निकाल के दिखाना है, उस एम्प्लॉय का रिकॉर्ड आपको निकाल के दिखाना है जिसका नेम ए से स्टार्ट होता है। जैसे ये वाला, ये वाला, ये तो नहीं, ये, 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 बस इतना आपको रिकॉर्ड निकाल के दिखाना है जिसका नाम ए से स्टार्ट हो रहा है। तो वो क्वेरी हमें लिखना है। तो चलिए प्रैक्टिकल करके दिखाते हैं। अब हमें करना क्या है, जिस भी एम्प्लॉय का नेम ए से बिगिन हो रहा है यानी ए से स्टार्ट हो रहा है उनका रिकॉर्ड हमें चाहिए, कंप्लीट इन्फॉर्मेशन। तो चलिए क्वेरी लिखते हैं। क्वेरी है select star from E M P where E name like एक ऑपरेटर होता है हमारे एसक्यूएल में जो कि स्ट्रिंग में पैटर्न वाइज इंफॉर्मेशन रिट्रीव करके देता है। तो हमें क्या चाहिए, उस एम्प्लॉय का पूरा रिकॉर्ड चाहिए जिनका नेम बिगिन हो रहा है ए से। तो आपको कुछ नहीं करना है, सिंगल कोट्स लिखना है ए और ये परसेंटेज, आपका काम हो जाएगा। एंटर प्रेस करिए, ये देखिए पांच एम्प्लॉय ऐसे हैं जिनका नेम ए से स्टार्ट हो रहा है। आप देख लीजिए यहाँ पे उन्हीं पांचों का रिकॉर्ड आ चुका है। तो ये काम कैसे करता है, हमने क्या लिखा था, ए से बिगिन होना चाहिए तो हमने ए लिखा है। उसके बाद ये परसेंटेज क्या करता है, इस ए के बाद जितने भी करेक्टर है वो आने चाहिए, इसीलिए हमने यहाँ पे परसेंटेज दिया है। और लाइक ऑपरेटर दो ही करेक्टर सपोर्ट करता है, एक ये रिमाइंडर वाला सिंबल और दूसरा है अंडर स्कोर। चौथा क्वेरी है हमारा select all the information of employee whose salary is इक्कीस हज़ार, ग्यारह हज़ार और तेरह हज़ार। आपको उन एम्प्लॉय का रिकॉर्ड सेलेक्ट करके दिखाना है जिसका सैलरी इक्कीस हज़ार और ग्यारह हज़ार और तेरह हज़ार है। तो यहाँ पे हमारा टेबल में हम देख लेते हैं, यहाँ पे इक्कीस हज़ार, ग्यारह हज़ार और तेरह हज़ार। यहाँ तो सिर्फ तीन ही एम्प्लॉई ऐसे हैं जिनकी सैलरी इतनी है। अगर इस टेबल में मान लीजिए दस एम्प्लॉई होते, बीस एम्प्लॉई होते, फिर भी आपको सेलेक्ट करके दिखाना होता। तो चलिए हम आपको ये वाला क्वेरी सेलेक्ट करके दिखाते हैं, ये तीन रिकॉर्ड निकल के आते हैं कि नहीं। हमें करना क्या है, उन एम्प्लॉई का कंप्लीट इन्फॉर्मेशन चाहिए जिसका सैलरी तेईस हज़ार, तेरह हज़ार और ग्यारह हज़ार है। एक बार में रिट्रीव होके आ जाना चाहिए। तो हम क्वेरी लिखते हैं, select star from employee where E sal equal. अगर हम यहाँ पे लिखें twenty three thousand comma eleven thousand comma thirteen thousand, तो ऐसे हम नहीं कर सकते, ये हमें एरर देगा, कमांड नॉट प्रॉपरली एंडेड। तो हम कैसे करेंगे, इसके लिए एसक्यूएल में एक ऑपरेटर होता है, इसे हमें ऐसे सेपरेट करना होगा यहाँ पे पैरेंथेसिस में। और उस ऑपरेटर का नेम क्या है, उस ऑपरेटर का नेम है इन ऑपरेटर। इन ऑपरेटर का यूज हम तब करेंगे जब हमें एक या एक, एक से ज़्यादा रिकॉर्ड को एक बार में फेच करना होगा, एक से ज़्यादा रिकॉर्ड, तब हम इन ऑपरेटर का यूज करेंगे। अगर अभी हम एंटर प्रेस करेंगे तो ये क्वेरी सक्सेसफुली एग्जीक्यूट होगा और तीन एम्प्लॉय का रिकॉर्ड निकल के आ जाएगा। आप देख सकते हैं उन्हीं तीनों का निकल के आया है जिसका सैलरी तेरह हज़ार, तेईस हज़ार और ग्यारह हज़ार है। अब चलिए हम अपने अगले क्वेरी की ओर मूव करते हैं। पांचवा क्वेरी है हमारा create a new table with the help of existing table data and structure. आपको नया टेबल क्रिएट करना है और जो भी हमारे पास अभी टेबल मौजूद है उसमें जो डेटा और उस टेबल का जो स्ट्रक्चर है वो पूरा की पूरा वो वाला टेबल में आ जाना चाहिए। तो यहाँ पे हमारे पास ये वाला टेबल है, मैं आपको दिखा दूँ, ये टेबल है। इस टेबल का यूज करके हम एक नया टेबल क्रिएट करेंगे और इसमें जो भी डेटा और इसका जो भी स्ट्रक्चर है, पांच कॉलम है, वो उसमें भी होने चाहिए। तो चलिए हम आपको ये करके दिखाते हैं। हमें करना क्या है, जो भी हमारा ये एम्प्लॉय टेबल है, एम पी नाम का टेबल है, हमें एक नया टेबल क्रिएट करना है इसी एग्जिस्टिंग टेबल का यूज़ करके। एग्जिस्टिंग मतलब जो पहले से ही प्रेजेंट हो डेटाबेस में। इसका जो भी स्ट्रक्चर यानी पांच कॉलम इसमें है और जितने भी इसमें रिकॉर्ड है वो सारे के सारे उसमें चले जाने चाहिए, ये करना है। तो उसके लिए हम क्वेरी लिखेंगे क्रिएट, क्योंकि क्रिएट करना है पहले टेबल, टेबल का नाम हम ले लेते हैं E M P two, E M P two as देना होगा एक एलियास है, और किसका सब कुछ कॉपी करना है स्ट्रक्चर और डेटा पूरा एम्प्लॉय टेबल का, तो लिखना होगा select पूरा करना है तो स्ट्रिक फ्रॉम एम पी। अगर हम इतना करके एंटर प्रेस करते हैं तो टेबल सक्सेसफुली क्रिएटेड। अब अगर हम लिखें select star from E M P two, E M P नहीं हम कर रहे हैं, ई एम पी टू, तो देखिएगा उसमें ये सारे रिकॉर्ड चले गए होंगे। एंटर प्रेस करते हैं, ये देखिए सारे के सारे पूरा पांच कॉलम भी आ गया है और उसमें जितने रिकॉर्ड्स है ये सब E M P two table में कॉपी हो चुका है स्ट्रक्चर और डेटा के साथ। छठवां क्वेरी है हमारा find all employees records whose salary is between ten thousand and fifteen thousand. आपको उस एम्प्लॉय का रिकॉर्ड फाइंड करके बताना है जिसका सैलरी दस हज़ार और पंद्रह हज़ार के बीच है। तो यहाँ पे हम टेबल आपको दिखा देते हैं। टेबल में देखिए सैलरी ये थर्टीन थाउजेंड, दस हज़ार और पंद्रह हज़ार के बीच है और ये इलेवन थाउजेंड। यहाँ पे तो सिर्फ दो ही रिकॉर्ड ऐसे हैं जिनकी सैलरी दस और पंद्रह के बीच में है। अगर टेबल में मान लीजिए सौ एम्प्लॉय के रिकॉर्ड होते जिनका सैलरी दस और पंद्रह के बीच में है तो वो भी निकाल के आना चाहिए था, लेकिन यहाँ पे सिर्फ दो रिकॉर्ड ही निकल के आएंगे। चलिए हम आपको प्रैक्टिकल करके दिखाते हैं। अब हमें क्या करना है, उन एम्प्लॉय का रिकॉर्ड निकाल के देना है जिसका सैलरी दस हज़ार और पंद्रह हज़ार के बीच है। तो यहाँ पे देखिए एक ये वाला रिकॉर्ड है, ये वाला रिकॉर्ड और एक ये वाला रिकॉर्ड है। तो यहाँ पे मान लीजिए हमारे टेबल में दो ही रिकॉर्ड है तो ठीक है, मान लीजिए हम आसानी से कर देंगे। मान लीजिए आपके पास डेटाबेस में इतने सारे रिकॉर्ड है जिसमें हंड्रेड ऑफ एम्प्लॉय का सैलरी दस हज़ार और पंद्रह हज़ार के बीच लाई कर रहा है, तब आप क्या करेंगे? उस केस में आपको तो क्वेरी ही फायर करना होगा, क्योंकि यहाँ तो दो है तो चलिए दिख गया और हम आसानी से देख लिए। तो उसके लिए क्वेरी क्या लिखना होगा, लिखना होगा सेलेक्ट, पूरा रिकॉर्ड चाहिए, star from E M P where क्या चाहिए, ई सेल बिटवीन। बिटवीन एक ऑपरेटर है जो कि रेंज में वैल्यू निकाल के देता है यहाँ से लेके वहाँ तक। हमें कहाँ से कहाँ चाहिए, दस हज़ार से कहाँ तक चाहिए हमें, दस हज़ार से एंड, एंड लिखना होगा ना कि टू। उसके बाद पंद्रह हज़ार, पंद्रह हज़ार। अगर हम एंटर प्रेस करते हैं तो देख लीजिएगा हमें इसके बीच की सैलरी के दो रिकॉर्ड आ जाएंगे। ये देखिए यहाँ पे दो रिकॉर्ड आ गए हैं जो कि दस हज़ार और पंद्रह हज़ार के बीच में इनकी सैलरी है। आज का हमारा लास्ट क्वेरी है write a SQL query to delete more than one record. आपको ऐसा क्वेरी फायर करना है जिसमें एक बार में एक से ज़्यादा रिकॉर्ड डिलीट हो जाए। तो मान लीजिए ये हमारा टेबल है, हम आपको टेबल दिखा देते हैं। ये टेबल रहा हमारा, इसमें हम आपको ऐसे क्वेरी फायर करके दिखाएंगे। मान लीजिए मुझे एक दो तीन, इन तीन रिकॉर्ड को डिलीट करना है एक ही बार में, तो हम आपको करके दिखाएंगे। तो चलिए करके दिखाते हैं। अब हमें क्या करना है, एक से ज़्यादा एम्प्लॉय का रिकॉर्ड डिलीट करना है, वो भी एक बार में। मान लीजिए मुझे तीन चार रिकॉर्ड एक ही बार में डिलीट करने हैं, तब हम क्या करेंगे। और मुझे ये ये रिकॉर्ड डिलीट करने हैं, पर्टिकुलर मैं चूज़ कर लेता हूँ। जैसे मुझे टेन रिकॉर्ड डिलीट करना है, ट्वेंटी डिलीट करना है और सिक्सटी डिलीट करना है, ये तीन डिलीट करने हैं। तो उसके लिए हम क्वेरी क्या लिखेंगे, delete from employee where E I D. अब नॉर्मल हम ऐसे लिखे ten comma twenty comma sixty, ऐसे तो डिलीट होने से रहा। तो हम क्या करेंगे, इसको पैरेंथेसिस में पुट करेंगे और इस इक्वल को हटा के यहाँ पे इन ऑपरेटर रखेंगे और एंटर प्रेस करेंगे तो फोर रो डिलीटेड। अब अगर आपको हम टेबल दिखाएं तो देखिए इसमें सिर्फ इतना ही रिकॉर्ड बचा है, दस, बीस और साठ जिसका भी था वो नहीं बचे। तो ये था हमारा sql query के कुछ इंपॉर्टेंट क्वेरी एसक्यूएल के, जो कि इंटरव्यू और एग्ज़ाम में पूछा ही जाता है। अभी तो हमने सिर्फ ये सीरीज स्टार्ट किया है, अगर आप कमेंट करेंगे तो हम बहुत सारे क्वेरीज ऐसे लेके आएंगे जिन्हें करके आप बहुत प्राउड फील करेंगे कि मैंने वाकई oracle database अच्छा से पढ़ा है, मुझे एसक्यूएल की सारी क्वेरी आ गई है। तो अगर वीडियो अच्छा लगा है तो एक लाइक कर देना।